प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Vinita Nirban, MLV government college Bhilwara. आज हम वित्तीय प्रणाली का अर्थ, महत्व एवं संगठक के बारे में अध्ययन करेंगे। वित्तीय प्रणाली से आशय अर्थव्यवस्थाओं में बचतकर्ता एवं निवेशकों के बीच सेतु के रूप में कार्य करने वाले तंत्र को वित्तीय प्रणाली की संज्ञा दी जाती है। वास्तव में वित्तीय प्रणाली का आशय उस व्यवस्था से है जिसमें बचत एवं निवेश करने वालों के बीच निकट संबंध स्थापित कर अर्थव्यवस्था में वित्तीय संसाधनों का संग्रहण, विनियोजन, नियंत्रण एवं प्रबंधन का कार्य किया जाता है। वित्तीय प्रणाली वित्तीय संस्थाओं, बाजारों, उपकरणों, सेवाओं, कार्य पद्धतियाँ एवं प्रचलित व्यवहारों आदि का एक जटिल एवं अंतर संबंधित समूह है। Financial statement or system is a set of complex and closely intermixed financial institutions, markets, instruments, services, practices, producers and so on. या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं वित्तीय प्रणाली अर्थव्यवस्था में वह व्यवस्था है जिसके अंतर्गत वित्तीय संस्थानों द्वारा बचतों का संग्रहण, उनके निवेशों का प्रभावपूर्ण आवंटन, विकास एवं विस्तार में निवेशों का प्रबंधन एवं नियंत्रण संबंधी सभी तत्वों का समावेश करना होता है। इसे हम रेखा चित्र द्वारा भी स्पष्ट कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत वित्तीय प्रणाली की प्रारंभिक आय से हम बचतें, निवेश, रोजगार एवं उत्पादन वृद्धि, आय वृद्धि, आर्थिक विकास, नई बचतें, निवेश, नए नई आय एवं रोजगार सृजन और नवीन बचतें, और इस प्रकार से वापस हम प्रारंभिक अवस्था में आ जाते हैं। वित्तीय प्रणाली अर्थव्यवस्था में बचतों को आर्थिक विकास के लक्ष्य से विभिन्न क्षेत्रों में विनियोजन करने के संदर्भ में संबंधित किया जाता है। पूंजी निर्माण और उत्पादन में वृद्धि से आय में वृद्धि का मार्ग प्रशस्त होता है, जिसके परिणाम स्वरूप आर्थिक विकास में गति मिलती है और आय में वृद्धि पुनः बचतों एवं निवेशों में वृद्धि द्वारा नई आय का सृजन कर नवीन निवेशों की ओर मोड़ती है। नई आय वृद्धि इस प्रकार आर्थिक विकास और आय वृद्धि का चक्राकार प्रवाह निरंतर चलता रहता है, जिसे हमने रेखा चित्र में भी प्रस्तुत किया है। इसके अंतर्गत आर्थिक विकास के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु बचतों को निवेश की ओर प्रेरित कर पूंजी निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया जाता है। अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में नए नए उत्पादक कार्यों में उत्पादन एवं रोजगार बढ़ता है, जिससे आय का सृजन होता है। आय में वृद्धि आर्थिक विकास के लक्ष्य की प्राप्ति में सहायक होती है।
भारतीय वित्तीय प्रणाली। भारत में वित्तीय प्रणाली के अंतर्गत उन सभी वित्तीय संस्थाओं एवं वित्तीय सेवाओं का समावेश है, जो वित्तीय प्रणाली को सुव्यवस्थित एवं संतुलित ढंग से संचालन में सहायक होती है। इसमें मुद्रा बाज़ार एवं पूंजी बाज़ार, जो कि हमने पूर्व में अध्ययन किया है, बैंकिंग एवं गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाएँ, विभिन्न प्रकार के वित्तीय संस्थानों या संसाधनों तथा विभिन्न प्रकार की वित्तीय सेवाओं द्वारा वित्त प्रदान करना, ऋणों की गारंटी, अंशों एवं ऋण पत्रों का अभिगोपन तथा बिलों की कटौती आदि सम्मिलित है। भारतीय वित्तीय प्रणाली के प्रमुख अंग। भारतीय वित्तीय प्रणाली के अंतर्गत उन सभी वित्तीय संस्थाओं और वित्तीय सेवाओं का समावेश है, जो वित्तीय प्रणाली को सुव्यवस्थित एवं संतुलित ढंग से संचालन में सहायक है। इसके अंतर्गत भारत में वित्तीय प्रणाली के प्रमुख अंग निम्नलिखित हैं। वित्तीय बाज़ार। वित्तीय बाज़ार को भी हम निम्न भागों में बांट सकते हैं, मुद्रा बाज़ार और पूंजी बाज़ार। वित्तीय मध्यस्थ वित्तीय संस्थाएँ जिसमें बैंकिंग संस्थाएँ और गैर बैंकिंग संस्थाएँ, वित्तीय उपकरण जिसमें अल्पकालीन, मध्यकालीन एवं दीर्घकालीन, और वित्तीय सेवाओं में वित्त व्यवस्था वित्त व्यवस्था के अंतर्गत अभिगोपन, बिलों की कटौती और अन्य सेवाएँ। मुद्रा बाज़ार एवं पूर्ण बा, पूंजी बाज़ार में संगठित मुद्रा बाज़ार और असंगठित मुद्रा बाज़ार और बैंक पूंजी बाज़ार में संगठित पूंजी बाज़ार और असंगठित पूंजी बाज़ार। वित्तीय बाज़ार के अंतर्गत वित्तीय मध्यस्थ या वित्तीय बाज़ार के अंतर्गत वित्तीय बाज़ार का अभिप्राय उस व्यवस्था से है जिसमें अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन वित्तीय परिसंपत्तियों का क्रय विक्रय अथवा लेन देन या सुविधा उपलब्ध होती है। अल्पकालीन एवं मध्यकालीन वित्तीय परिस्थितियों या परिसंपत्तियों के क्रय विक्रय एवं लेन देन हेतु पूंजी बाज़ार, जबकि दीर्घकाल पूंजी बाज़ार है जहाँ दीर्घकालीन अंश पत्रों ऋण पत्रों आदि का लेन देन होता है। ये वित्तीय बाज़ार, मुद्रा बाज़ार तथा पूंजी बाज़ार दोनों में संगठित एवं असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। वित्तीय बाजारों की समयावधि के अनुसार हम अल्पकालीन वित्तीय बाज़ार, मध्यकालीन वित्तीय बाज़ार और दीर्घकालीन वित्तीय बाज़ार बांट सकते हैं। अल्पकालीन, मध्यकालीन प्रपत्रों की खरीद बिक्री एवं लेन देन कार्य करते हैं, जो मुद्रा बाज़ार कहलाते हैं, जबकि दीर्घकालीन अवधि के प्रपत्रों की खरीद एवं बिक्री की व्यवस्था पूंजी बाज़ार के अंतर्गत की जाती है, जिसमें अंशपत्र ऋण पत्र एवं बॉन्डों का क्रय विक्रय किया जाता है। इन्हें हम जिनके अंतर्गत नवीन निर्गमनों का लेन देन करते हैं, इन्हें हम प्राथमिक बाजार भी कह सकते हैं, जबकि पहले से मौजूद विपत्रों की खरीद बिक्री एवं लेन देन कार्य करने वालों को द्वितीयक वित्तीय बाजार भी कहा जाता है। संगठित क्षेत्रों में होने वाले संगठित वित्तीय बाजार और असंगठित क्षेत्रों में होने वाले असंगठित वित्तीय बाजार कहलाते हैं। नेक्स्ट है वित्तीय संस्थाएँ। वित्तीय संस्थाओं का आशय उन संस्थाओं से है जो वित्तीय बाजार में सक्रिय रहकर वित्तीय विपत्रों के क्रय विक्रय अथवा लेन देन द्वारा अर्थव्यवस्था की वित्तीय व्यवस्था में योगदान करते हैं। वित्तीय संस्थाओं के अंतर्गत कुछ विद्वानों के अनुसार वित्त बाजार में धन उधार देने वाले तथा धन उधार लेने वालों के बीच संपर्क सूत्र का कार्य करने वाली संस्थाओं को वित्तीय मध्यस्थ संस्थाएँ कहा जाता है। वित्तीय संस्थाओं को भी दो भागों में बांट सकते हैं हम, बैंकिंग संस्थाएँ और गैर बैंकिंग संस्थाएँ। बैंकिंग संस्थाओं का अभिप्राय उन वित्तीय संस्थाओं से है जो जनता, व्यावसायिक फर्मों तथा संयुक्त पूंजी कंपनियों से जमा पर धन प्राप्त करती है तथा प्राप्त धन को अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों के विकास एवं विस्तार के लिए ऋण अथवा अग्रिम के रूप में निवेश करती है। नेक्स्ट है गैर बैंकिंग संस्थाएँ। गैर बैंकिंग संस्थाएँ वित्त बाजार की वे संस्थाएँ हैं जो वित्त बाजार में मध्यस्थों के रूप में कार्य कर वित्त व्यवस्था प्रदान करती हैं। ये संस्थाएँ जोखिमों के विरुद्ध बीमा सुरक्षा प्रदान करने हेतु बीमा प्रीमियम से धन एकत्रित करने का कार्य करती है और प्राप्त धन को दीर्घकालीन ऋण पर निवेश से आय अर्जित करती है। नेक्स्ट है वित्तीय उपकरण। वित्तीय उपकरणों के अंतर्गत अर्थव्यवस्था के वित्तीय बाजार में जिन प्रपत्रों के माध्यम से बैंकिंग तथा गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाओं के एकत्रित कोषों को विनियोजित किया जाता है, उन्हें वित्तीय उपकरण के नाम से पुकारा जाता है। वित्त बाजार में समयावधि के आधार पर निर्धारित उपकरण है अल्पकालीन, जो शॉर्ट टर्म के लिए दिए जाते हैं, मध्यकालीन, जो तीन से पाँच वर्ष के लिए, और दीर्घकालीन, जो पाँच से बारह वर्ष की अवधि के लिए दिए जाते हैं। मुद्रा बाजार के वित्तीय उपकरणों में वित्तीय बाजार में अल्पकालीन एवं मध्यकालीन अवधि के होते हैं, जिन्हें हम मुद्रा बाजार के अंतर्गत डालते हैं, और दीर्घकालीन उपकरण जो है वो पूंजी बाजार के वित्तीय उपकरणों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है वित्तीय सेवाएँ या वित्तीय संस्थाओं के अंतर्गत किए गए कार्य। प्रत्येक अर्थव्यवस्था के वित्तीय बाजार में कई प्रकार की वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्त संबंधी सेवाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं। सेवाएँ ही वित्तीय सेवाएँ कही जाती हैं। वित्तीय सेवाओं के अंतर्गत वित्तीय संस्थाओं द्वारा ऋण की गारंटी देना, अंशों तथा ऋण पत्रों का अभिगोपन करना, बिलों की कटौती करना, शीर्षस्थ बैंकिंग संस्थाओं Reserve Bank of India RBI अथवा नाबार्ड द्वारा पुनर्वित्त व्यवस्था कर वित्त की सुविधा उपलब्ध करवाना वित्तीय सेवाओं के अंतर्गत आता है। वित्तीय मध्यस्थ संस्थाओं का विस्तार से अध्ययन। ऐसी मध्यस्थ संस्थाएँ जो बचतकर्ताओं और निवेशकर्ताओं के बीच कड़ी का कार्य करती हैं, उन्हें वित्तीय मध्यस्थ संस्थाओं की संज्ञा दी जाती है। वित्तीय मध्यस्थ संस्थाओं की कार्य प्रक्रिया, working process of financial intermediary institutions. वित्तीय मध्यस्थ संस्थाओं की वित्त बाजार में महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। वित्तीय बाजार के में कोषों के प्रवाह को बनाए रखने तथा वित्तीय बाजार की सुदृढ़ता में बैंकिंग एवं गैर बैंकिंग मध्यस्थ संस्थाओं की कार्यप्रणाली निम्न प्रकार है। बैंकिंग मध्यस्थ संस्थाओं की प्रक्रिया। बैंकिंग मध्यस्थ संस्थाएँ बचतकर्ताओं की छोटी छोटी बचतों को संग्रहित करती हैं तथा ऋण उधार लेने वालों की साख जमा को भी जमा प्राप्त करवाती है। प्राथमिक जमाओं के धन को जब ऋण लेने वालों को उधार दिया जाता है तो ऋणियों के धन को पुनः साख जमा के रूप में प्राप्त कर साख का सृजन करने का कार्य करती है और बैंक अपने पास नकद जमाओं से कई गुना उधार देने की क्षमता सृजित कर लेते हैं, जिसे हम बैंकों द्वारा साख निर्माण के अंतर्गत अध्ययन विस्तार से करेंगे। नेक्स्ट है गैर बैंकिंग संस्थाएँ। यद्यपि ये संस्थाएँ प्रत्यक्ष रूप से तो साख सृजन नहीं करती, परंतु अप्रत्यक्ष रूप से वित्तीय संस्थाएँ बैंकिंग क्षेत्र में त्वरक का कार्य करती हैं। ये संस्थाएँ वित्तीय बाजार में कोष प्रवाह बढ़ाने के लिए प्रतिभूतियों को प्राप्त कर अतिरिक्त कोषों को आवश्यकता वाले क्षेत्रों में हस्तांतरित करती है। भुगतान तंत्र में इन संस्थाओं की अप्रत्यक्ष भूमिका भी अहम रहती है। वित्तीय बाजार में बैंकिंग तथा गैर बैंकिंग संस्थाओं की मध्यस्थता से जहाँ एक और वित्त बाजार में निरंतर कोष प्रवाह बना रहता है, वहीं दूसरी ओर कम आवश्यकता वाले क्षेत्रों से अधिक आवश्यकता वाले क्षेत्रों में धन हस्तांतरण से ही वित्त बाजार की सुदृढ़ता और पर्याप्तता का मार्ग प्रशस्त होता है।